Yes students, we were revising unit 5 that is length. तो वर्कशीट थ्री पे थे हम और वर्कशीट थ्री को फर्दर हम कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। इसमें फाइंड द डिफरेंस आपको गिवन है बेटे। फाइंड द डिफरेंस में आप क्या करेंगे, फर्क निकालना है। डिफरेंस का मतलब होता है फर्क निकालना, अंतर निकालना, यानी कि जो दो मेजरमेंट्स हैं इनके बीच का जो डिफरेंस है, फर्क है, वो क्या है, तो उसको हम कैसे निकालेंगे, बाय यूजिंग सब्ट्रैक्शन ऑपरेशन, ठीक है। हम सब्ट्रैक्ट करेंगे और सब्ट्रैक्शन के थ्रू हमारे पास रिजल्ट निकल आएगा, जो भी फर्क होगा मेजरमेंट का वो हमें पता चल जाएगा। तो डिफरेंस निकालने के लिए बेटे आपको पहले ये पता होना चाहिए कि नंबर कौन सा इन दोनों में बड़ा है, यानी कि बड़ी वाली मेजरमेंट कौन सी है। तो अब ये देखिए नाइन किलोमीटर है और यहाँ पे सेवन किलोमीटर, तो नाइन किलोमीटर और सेवन किलोमीटर में कौन बड़ा है, ऑब्वियसली नाइन बड़ा है। ओके, तो नाइन को हमने इस वाली यूनिट को हमने पहले लिखना है, यानी कि ये वाली जो मेजरमेंट है इस मेजरमेंट को हमने पहले लिखना है, ठीक है। Nine then two hundred kilometre आपने लेफ्ट में लिखना है और राइट में आप क्या लिखेंगे, मीटर। और मैंने आपको पहले भी बताया था किलोमीटर जो होता है वो बड़ी क्वांटिटी होती है, ठीक है, इसीलिए हम इसको लेफ्ट में लिखते हैं, क्योंकि अगर हमें बोरो लेना हो मीटर वाली साइड पे तो हम इजीली ले सकते हैं। ओके, इसीलिए हम इसको लेफ्ट में लिखेंगे और मीटर को राइट में। Okay student, now we will write another measurement that is seven kilometre four fifty metre. अब हमने क्या करना है, ये देखिए बेटे टू में से फोर नहीं जाएगा, ठीक है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले ही हम बोरो ले लेंगे नाइन से, तो इसको हमने कैंसिल किया और जब हम बोरो लेंगे तो यहां से क्या बोरो आएगा, थाउजेंड, क्योंकि जब आप वन किलोमीटर ले रहे हो तो मीटर में ऐड हो रहा है और वन किलोमीटर किसके इक्वल होता है, थाउजेंड मीटर के, ठीक है। वन किलोमीटर में से बोरो ले रहे हो तो थाउजेंड मीटर निकल के आएगा, क्योंकि अल्टीमेटली वो ऐड कहाँ हो रहा है बेटे, मीटर में ही हो रहा है। ओके, तो इसीलिए hundred, sorry thousand metre plus two hundred metre. Okay, what we will get, we get one thousand two hundred. तो यहां पे हमने इसको कैंसिल करके क्या लिख दिया, ट्वेल्व हंड्रेड या फिर वन थाउजेंड टू हंड्रेड। अब जीरो में से जीरो गए जीरो, जीरो में से फाइव नहीं जाएगा तो हम ट्वेल्व में से क्या कर लेंगे, बोरो ले लेंगे और इसको बना दिया इलेवन और जीरो को काट के हमने क्या बना दिया टेन। टेन में से फाइव गए फाइव और इलेवन में से फोर गए, what we will get, we get seven. Okay, अब ये देखिए जब हमने यहां से वन किलोमीटर दिया मीटर को तो यहाँ पे क्या बच गया एट। ओके, एट में से सेवन गए, वी गेट वन, तो one kilometre seven fifty metre is the answer. ठीक है बेटा, इस तरह से आपने सब्ट्रैक्ट करना है। ओके, ये कॉन्सेप्ट देख लीजिए ध्यान से, इस तरह से आप इसको करेंगे क्वेश्चन को, फाइंड द डिफरेंस।